स्वाद अनुसार को सब्सक्राइब करें और सारे नए रेसिपी अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए।
ठंडी का सीज़न है और मटर भरपूर हैं तो इसलिए आज बनाएँगे मटर की रेसिपी और वो है मटर का निमोना। इसमें डालेंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल को स्मोकिंग पॉइंट पे लेके आएँगे। सबसे पहले डालेंगे थोड़ी सी हींग, जीरा एक सवा चम्मच, आलू, ये दो मीडियम साइज़ के आलू हैं। आलू को ढक देते हैं, उसे पाँच मिनट के लिए थोड़ा पकने देते हैं। जब तक हमारे आलू पकते हैं तब तक हम अपना मटर पीस लेते हैं। ये है एक कटोरी मटर। मटर को हमने दरदरा पीसना है। इसे एक बोल में निकाल लेते हैं। इसी में अब हम डालेंगे थोड़ा सा फ्रेश लहसुन, हरी मिर्ची, अदरक और इसी में हम दो टमाटर काट लेंगे। इसमें हल्का सा पानी डालेंगे। आलू हमारे हो चुके हैं। अब इसी में हम डालेंगे ये पिसा हुआ मसाला। इसमें डालेंगे नमक, थोड़ी सी लाल मिर्ची, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम ये कच्चे मटर डालेंगे। ये आधी कटोरी मटर लिए हैं। हल्का सा पानी डाल के इसे एक दो मिनट के लिए रख लेंगे। आलू और मटर दोनों पक चुके हैं। मसाला भी अच्छी तरह भुज चुका है और सूख गया है। अब हम डालेंगे पिसा हुआ मटर। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें एक कप पानी डाल देंगे। इसे थोड़ा थोड़ा स्पैचुले के साथ मैश कर लेना। इसमें करीबन हमने डेढ़ कप पानी डाला है। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आप कम ज़्यादा कर सकते हो। इसे एक अच्छा से बॉईल आने देंगे और दो तीन मिनट तक पकने देंगे।
आखिर में हम डालेंगे धनिया पत्ता। गैस बंद करते हैं और इसे सर्व करते हैं। सर्दियों में मटर से मटर का नमूना ज़रूर बनाइए और हमें लिख भेजिए कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। Till next time, good bye.